चाइना ने भारत की शर्त का जवाब दिया है। वैसे आपको बता दें, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख रहे हैं आप, कहा जा रहा है कि ये तय है कि चाइना का पतन होगा और ये तय है कि भारत का उदय होगा। आखिरकार कैसे नंबर बदल गए हैं और क्या यही वजह है कि चाइना के सुर में बदलाव आया है और चाइना इस वक्त घुटनों पे आता हुआ दिख रहा है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है, जानेंगे। दावोस में भारत ने जो शर्त रखी थी उस शर्त का जवाब दिया है चाइना ने, तो वहीं भारत ने साल का धूम धड़ाका चालू कर दिया है। दोनों ही तरफ दो मिसाइलें, क्या कुछ खास संकेत है? जानेंगे क्यों दागने वाला है भारत दो मिसाइलों को और ये चर्चा का विषय क्यों बना है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। हमेशा की तरह CIS news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ये एक रिपोर्ट देख सकते हैं आप, डेक्कन क्रॉनिकल का ये रिपोर्ट है और ये जो शख्स देख रहे हैं आप, ये चाइनीज डिप्लोमेट हैं भारत में जो जा रहे हैं, मतलब इनका तबादला हो गया। झा लियू जाते जाते इन्होंने जो बात कही, ये बात बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हालांकि इन्होंने क्या बात कही, इन्होंने कहा कि दोनों देशों के बीच में बातचीत होनी चाहिए ताकि मिसअंडरस्टैंडिंग्स खत्म हो। मतलब दोनों में कुछ गलतफहमियां हैं और वो गलतफहमियां खत्म होनी चाहिए। अब क्या गलतफहमियां हैं आपको बता दें, हमने आपको हाल ही में एक खबर दिया था करीब दो दिन पहले, जिसमें हमने आपको बताया था कि दावोस में ही भारत ने बता दिया कि अगर चाइना को चाहिए कि हम आर्थिक तौर पर उन्हें बचाएं या आर्थिक तौर पर उन्हें किसी तरीके का सहूलियत मिले हमसे, तो उन्हें सबसे पहले बॉर्डर में शांति स्थापित करनी होगी। अब आपको बता दें, भारत के इस बयान के बाद चाइना की जो फॉरेन मिनिस्ट्री थी, जो वहां दावोस में पहुंचे हुए थे माओ, माओ ने एक बयान जारी किया और माओ ने बयान जारी करके क्या कहा, माओ ने कहा कि देखो भाई, बॉर्डर पे तो सब कुछ ठीक ही है, अब सब कुछ स्थिर है, कोई दिक्कत नहीं है और हम जो है यहाँ पर बात कर सकते हैं, कम से कम व्यापारिक रिश्तों को तो हम अच्छा रख ही सकते हैं, व्यापारिक रिश्तों में खराबी नहीं आनी चाहिए और चाइना का जो इन्वेस्टमेंट है उसे होने देना चाहिए। अब आपको बता दें, कुछ ऐसे खुलासे इस वीडियो में आपको होंगे जो आपने पहले नहीं सुना होगा। पहली बात तो ये, चाइना ने ये कहा कि सब कुछ बढ़िया है और चाइना ये कह रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है कि हमारे साथ रिश्तों को बढ़िया से हैंडल करो, रिश्तों को अच्छे से रखो। और इसी बीच क्या हो रहा है, ग्लोबल टाइम्स एक आर्टिकल छापता है तुरंत, 19 जनवरी का ये आर्टिकल है और इस आर्टिकल में क्या कहा जाता है कि भारत को ना एक अच्छा इन्वायरमेंट देना चाहिए, चाइना के कंपनियों के साथ बुरा सिचुएशन नहीं करना चाहिए। ओवरऑल सिचुएशन अगर चाइना और भारत के बॉर्डर की कहें तो ये तो एकदम स्टेबल है। और इन्होंने कहा कि हमारे प्रवक्ता माओ निंग ने इस बात को साफ कर दिया, जो वहाँ पे राजेश कुमार सिंह थे उन्होंने एक बयान दिया था और इस बयान में दावोस में उन्होंने कहा कि चाइनीज इन्वेस्टमेंट या जो भी छूट है वो निर्भर करेगा। इन्होंने फिर कहा कि राइटर्स ऐसा कह रहा है कि 2020 से ही भारत ने चीजों को टाइट करना शुरू कर दिया है। इन्होंने राइटर्स का हवाला दिया। इन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारी बातें ऐसी रिपोर्ट कही जाती है कि भारत जानबूझकर ऐसा कर रहा है चीनी कंपनियों के ऊपर, और कई तरह की चीजें चाइना और भारत के बॉर्डर को लेकर कही जा रही है, हमारे सब कुछ अच्छे हैं। ये इन्होंने अपने पूरे डिटेल में बताया कि सब बढ़िया है, हमें रिश्तों को अच्छा कर लेना चाहिए, बॉर्डर पर भी सब कुछ शांति है, तो ऐसे में हमको रिश्ते नॉर्मल करने में क्या जाता है। ये पूरा का पूरा ग्लोबल टाइम्स ने तुरंत 19 जनवरी को ही एक आर्टिकल छाप दिया। जहां ये एक आर्टिकल छप रहा है तो वहीं दूसरी तरफ वायर की इस खबर को देखिए। वायर की इस खबर में ये कहा जा रहा है कि सिर्फ गलवान कांड ही नहीं हुआ था, जून 2020 में जो गलवान का कांड हुआ था, इसके अलावे भी भारत और चाइना के बीच में सीमा पर झड़पें हुई हैं। और इन झड़पों का खुलासा कैसे हुआ है, वायर के अनुसार कहा गया कि जब वेस्टर्न कमांड को मेडल देने की बात आई तब ये खुलासा हो रहा है, जिसमें कहा जा रहा है, इस कटिंग को देख सकते हैं आप, जिसमें ये कहा जा रहा है कि 7 जनवरी 2022 को यहाँ पर एक हमला हुआ, सिख सैनिकों के साथ आमना सामना हुआ। रमन सिंह ने एक बड़ा ही अच्छा साहस दिखाया और हाथों से मारपीट भी हुई। उसके बाद कहा गया कि इसके अलावे नवंबर 27 को भी एक लड़ाई हुई, एक झड़प हुई और इस झड़प में जम्मू कश्मीर राइफल के लोग थे और 50 चीनी सैनिक थे। यहाँ पर junior commissioned officer Baldev Singh ने 15 चीनी सैनिकों को धोया। अब ये सारी बातें यहाँ पर कही जा रही है। इसका मतलब कि जो दक्षिण चीन सागर में करता है चाइना, वो बॉर्डर पर बीच-बीच में इसने किया है और जिसके बाद भारत ने यहाँ पर धोया है। कहने का अर्थ ये है कि चाइना कहता है एक तरफ बॉर्डर पे सब कुछ ठीक है और सब कुछ शांति है, तो फिर ये रिपोर्ट क्या कह रही है? ये रिपोर्ट तो कुछ और कह रही है। इसका मतलब है कि भारत अपनी जगह पे सही है। अब जो भी हो यहाँ पर सीन, अब एक चीज ये हो गई है, ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि भारत का राइज होना तो तय है और चाइना का फॉल होना भी तय है। तो हमने आपको बताया था ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जो जनसंख्या का पिरामिड है वो जनसंख्या का पिरामिड बता रहा है कि आने वाले समय में जनसंख्या को लेकर चाइना को बहुत बड़ा संकट झेलने को मिलेगा। खैर, हो सकता है अपनी आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए भी चाइना यहाँ चाह रहा हो कि अब रिश्ते स्थिर हो जाएं और यहाँ पर व्यापार शुरू हो जाए। पर मेन मुद्दा फिर वहीं आकर अटक जाता है कि जब तक ये दोनों देश आपस में बॉर्डर में शांत नहीं रहेंगे तब तक आगे बात बढ़ेगी नहीं। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, स्क्रीन पर एक Notam देख रहे हैं आप। साल का शुरुआत कर दिया है भारत ने और बड़े ही गजब के ढंग से ये शुरुआत हुआ है। दो धूम धड़ाका एक साथ शुरू हो रहा है 22 से लेकर 25 तक। और सबसे मजेदार बात क्या है, ये दोनों ही दो तरफ हो रहे हैं। एक हो रहा है बे ऑफ बंगाल में तो दूसरा हो रहा है अरबियन सागर की तरफ। 22 से 23 के लिए जो रेंज है वो रेंज है 240 किलोमीटर की। वहीं 24 से 25 के लिए जो रेंज है वो रेंज है 900 किलोमीटर की। ऐसा माना जा रहा है कि भारत यहाँ पर एक परीक्षण ब्रह्मोस का करने जा रहा है तो वहीं दूसरा परीक्षण भारत यहाँ पर आईटीसीएम का करने जा रहा है, जहां कहा जा रहा है कि भारत अब अपने आप को मिसाइलों से हर वक्त हर हिसाब से रेडी रखना चाहता है। और ये जो दो मिसाइलों के परीक्षण हैं, वेस्टर्न और ईस्टर्न दोनों ही कोस्ट के लिए किए जा रहे हैं। खैर, एक बात तो तय है, कथनी और करनी में चाइना का अंतर होता है, इसलिए जितनी अच्छी तैयारी खुद की रखी जाए उतना ही अच्छा है। वैसे आपको क्या लगता है कमेंट कर जरूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।